तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बता रहा हूँ samsung के अंदर जो Edge panel होता है दोस्तों, उसके अंदर एक नया अपडेट आया है। नए अपडेट के साथ क्या नए चेंजेस किए आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी अरोरा, आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बता रहा हूँ samsung के Edge panel के नए अपडेट के बारे में। तो उसके लिए मैं आपको ले जा रहा हूँ यहाँ पर गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाएंगे, यहाँ पर जाना है अपडेट्स वाले सेक्शन में, आपको यहाँ पर चले जाना है। जैसे ही आप अपडेट वाले सेक्शन में जाएंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे दो नए ऐप का आपको अपडेट दिख रहा होगा, एक ऐप्स नाम से और एक Edge panel नाम से आपको दो नए अपडेट्स यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। तो दोनों ही आपके Edge panel से रिलेटेड है, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है। like मैं सबसे पहले ऐप्स वाली ऐप में आ गया हूँ, तो यहाँ पर मैं सबसे पहले वाली ऐप्स में आ गया हूँ, ऐप्स नाम से आप देख रहे होंगे। यहाँ पर आप नीचे की तरफ देखेंगे तो ये Edge panel से ही रिलेटेड आपको अलग ही समझ में आ रहा होगा। और नीचे की तरफ आएंगे तो इसको कब रोल आउट किया गया है, दो फरवरी के दिन इसको रोल आउट किया गया है। अगर आप यहाँ पर इसकी डिस्क्रिप्शन में देखेंगे तो इसका यूज क्या है, the description में आप देखेंगे this following permission requires for this app frequently use for application quickly. तो ये यहाँ पर ऐसा यूज करता है कि जिससे आप एप्लीकेशन क्विकली एक्सेस कर सकें। ये दो रिक्वेस्ट लेता है आपसे, एक नोटिफिकेशन की और यहाँ पर स्टोरेज की परमिशन आपसे लेता है, आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर आप देखेंगे इसमें नया चेंजेस किया गया गया है, जो भी कुछ नए बिग बग्स होंगे या फिर कुछ भी एरर होगा वो उसको यहाँ पर फिक्स आउट किया गया है और कुछ स्टेबिलिटी को यहाँ पर इंप्रूव किया गया है। तो पहले तो हम इसको अपडेट कर लेते हैं। यहाँ पर आने के बाद इसको अपडेट करने के बाद आप तो इसको यहाँ पर अपडेट करने के बाद आपको यहाँ से बैक आना है और यहाँ पर जाना है edge panels वाले पे। तो आप देखेंगे ये Edge panel पे भी एक नया अपडेट, दो नए दो ऐप्स पे अपडेट यहाँ पर दिख रहा होगा। यहाँ पर आएंगे नीचे की तरफ तो इसको भी दो फरवरी के दिन ही इसको रोल आउट किया गया है। और इसमें अगर आप देखेंगे इसका यूज क्या है, इसका यूज यही है, with this edge panel enjoy a faster and move convenient mobile experience. The edge panel provide various panel to access application and information first. यहाँ पर आप देखेंगे इसमें क्या क्या ये परमिशन लेता है, आपके ऐप परमिशन लेता है, नोटिफिकेशन परमिशन रहता है और स्टोरेज की परमिशन रहता है आपसे, यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। और यह भी चार एम बी का अपडेट यहाँ पर है जो कि फरवरी दो तारीख को यहाँ पर रोल किया। इसमें क्या तो क्या किया गया, कुछ बग्स को और इंप्रूवमेंट किया गया स्टेबिलिटी को। तो इसको कर लेते हैं अपडेट। अपडेट होने के बाद देखते हैं कि इसको कैसे अपन यूज कर सकते हैं Edge panel को, और उसके बाद जो भी उससे पहले जो भी कुछ बग्स होंगे यहाँ पर फिक्स आउट कर दिया गया है। तो इसको होने देते हैं अपडेट, फिर हम देखते हैं इसमें कैसे अपन इसका यूज कर सकते हैं। तो फाइनली आप देख सकते हैं दोनों ऐप मेरी इंस्टॉल या अपडेट्स हो गई हैं। अपडेट्स करने के बाद आपको करना क्या है, अब यहाँ पर जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स पे। मोबाइल की सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर जाना है आपको डिस्प्ले वाले सेक्शन पे। डिस्प्ले वाले सेक्शन में जाने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ मिलेगा आपको edge panels का ऑप्शन। यहाँ पर आपको edge panel का ऑप्शन मिल जाएगा। आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करके इसको ऑन कर लेना है। अब ऑन करने के बाद जब आप यहाँ से ड्रैग करेंगे तो ये edge panel आपको दिख रहा होगा। ये सारी edge panel आपको यहाँ पर आप दिख रहा है, तो इससे आप ऐसा एक्सेस कर सकते हैं। तो ये edge panel आपका यहाँ पर चल रहा है। आप देख रहे होंगे जैसे मैंने इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर एड ऑन करके रखी हैं, तो आप भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एड ऑन करना है तो यहाँ पैनल्स में जाएं, जो जो आपको वहाँ पर एड ऑन करना है आप उस पर क्लिक कर दो और वह वहाँ पर एड ऑन हो जाएगा। आप इसको यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। कॉलिंग के लिए ये सब चीज़ें आप यहाँ पर एड ऑन कर सकते हैं। इसके अलावा भी अगर कुछ चाहिए तो आप गैलेक्सी स्टोर से जाके उसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये तो हो गया नॉर्मल सा यूज़ इसका, ठीक है। ये तो अपन पहले भी कर सकते थे और अभी भी यही कर रहे हैं। तो इस ऐप में क्या किया गया है, कुछ जो बक्सेस होंगे बक्स को फिस आउट कर दिया गया है, या बोल सकते हैं बक्स को फिक्स कर दिया गया है, ताकि कोई भी ऐसा बक्स ना हो जिससे आपको प्रॉब्लम हो। और उसके अलावा आप यहाँ पर हैंडल भी कर सकते हैं कि इसका कलर क्या रहा है, पोजीशन क्या रहा है। अभी राइट में आ रहा है, अगर आपको चाहिए लेफ्ट में आ जाए तो आप यहाँ से लेफ्ट कर सकते हैं। लॉक हैंडल पोजीशन भी कर सकते हैं, कलर चेंज करना चाहो, colour time, transparency, size, with, आप यहाँ पर सब कुछ चेक चेंजेस कर सकते हैं। अबाउट edge panel में जो भी मैंने आपको अपडेट्स का बताया तो आपको बता देगा कि कोई नया अपडेट अवेलेबल नहीं है। तो इस तरीके से यूज़ होता है, जैसे कि मैंने यहाँ पर ऐप लगा दिया है। अगर आप कहीं भी आपको यूज़ करना है, आपने सिंपल यहाँ से ड्रैग करना, सॉरी लेफ्ट हैंड पे कर दिया मैंने, तो आपको यहाँ से इसको ड्रैग करना है, ये आ गया है। यहाँ लेफ्ट हैंड से आप यूँ ड्रैग करेंगे, उसके बाद आप यहाँ से जो भी यूज़ करना चाहें आप यहाँ पर फटाफट इसका यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर ए आई कॉल के लिए आप यहाँ पर क्लिक करें, क्लिक करें से मैंने नंबर लगा दिया कॉल के लिए। अब मैं जैसे इस पर क्लिक करूँगा तुरंत ही वो डायल पे चला जाएगा। तो इस तरीके से ये वर्क करता है। आप यहाँ पर फ्रिक्वेंसी जो भी आप जिसको ज़्यादा कॉल लगाते हैं आप उनके यहाँ पर लिस्ट को डाल सकते हैं, जिससे आप बाद में इजीली उनका कॉन्टैक्ट भी कॉन्टैक्ट कर सकें इजीली। कैलकुलेटर करना हो तो आप यहाँ से कैलकुलेट भी कर सकते हैं, ये भी मैंने लगा के रखा है। और देखेंगे तो एक क्लिप कार्ड जो भी है आप यहाँ पर लगा सकते हैं। क्लिप कोड का ये नेविगेशन के लिए है तो वो लगा सकते हैं। और ये जो ऐप्स जो मैं यूज़ करूँगा वो है, आप यहाँ पर आप लगा सकते हैं। तो इन सब चीज़ों का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। आज की वीडियो में सिर्फ यही है कि इसमें जो नए अपडेट्स आए, कुछ बग्स को और स्टेबिलिटी को इंप्रूव किया गया है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. तो दोस्तों जो उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी कुछ कमी तो वो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके ही पूछ सकते हैं। और सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज यार चैनल को Subscribe कर लो, और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना ना भूलना। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।